हलो फ्रेंड्स मैं प्रदीप सिंग्राठोड आपका स्वागत करता हूं आज हम देखेंगे कि हम अपने डाटा और फाइल्स को कैसे सुरक्सित रख सकते हैं इसके लिए हम क्या करेंगे थे कि खार आपके फाइल्स को लिए और फास्वाभ पीज़िव्द आपता है अरुम लग तरह कि कीमें दरेंगे सावी नमालुकक फाइल्स को डाटा नगे भीखेंगे ठीक है तो यदि आपूर्मली हायट करतेンチटी तक रिफाइलं करते हैं उसी फाइल या फोल्डर को देख सक के हैं पर जो मायं आपको ट्रिक बताने जाँ इस डुत हैं यह सी त्रिक С्एफरEC पेना के त्रूं जो cmd command prompt होता है अपना dose होता है उसके तुरू हम यह task को complete करें इसके लिए एक normal सी 34 steps है जो हम follow करेंगे और उसके तुरू हमारी hard disk के partition easily hide हो जाएंगे तो आए करते हैं देखते हैं कैसे ही hard disk को हम hide कर सकते हैं अभी just a minute wait सबसे पहले हम इसमें my computer open करेंगे open करके हम यहां देखेंगे hard disk के partitions किते हैं यहां पे फिलार हमें six partitions दिखाए देगे जिन में जैसे local disk c.a.d.a.movies.movies.one.software.local disk.ad. ऐसे काफ़ी सारे partitions हम दिखाए देगे अब हम इन partitions को क्या करेंगे इन में से किसी एक partitions को हम hidden करना चाहेंगे इसके लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले हं रन के अंदर जाके run को open करेंगे run को हम इस तरीके से कर सकते है यहां start में click करे के यहां start में आप run type करें run रन आएगा इसको आप open करें open करने के बाद आपकी सरुन के अंदर disk part लेगे आपको दिखाए दिया हाए दिखाई दे रहा है इस किया हुआ आफिर से टाइप कर सकते हैं इसको D-I-S-K-P-A-R-T डिस्क पार्ट टाइप करें और एंटर दबाएं एंटर दबाएंगे आप इसे यूजर कंट्रोल अकाउंट को येस करने येस करने के बाद ऐसा गरने पर ये आपके सामने एक स्क्रीन ओपन होगी जिसमें डिस्क पार्ट है ये कमांड प्रॉंट ओपन हुआ है cmd अपना जिसके अंदर आप क्या गर सकते हो आसानी से अपनी कमांड़ टाइप कर से हैं इसमें हमें जो फाइल से हाइड करनी है सबसे पहले हम क्या गरेंगे उस file को देखेंगे कि कौन सी file से sorry file नहीं hardis का partition कि किस partisans को हमें hide करना है इसके लिए हम सबसे पहले यहां पर एक command लगाएंगे list wall यह command जिते भी hardis के partisans है वो show करेगी इसके बाद जिस partisans को हमें hide करना है हमें उसका volume जो label है volume के आगे जो number दिये में number label number उन में से हमें क्या गरना है वो number जहां रखना है जिसको हम hide करेंगे वो type करेंगे तो next command होगी हो select wall select wall command के थूर हम उस volume को select करेंगे इसके hide करना है फिलार मेलको जिसे पार्टिसन नमर जी ओ फाइफ जिसका है उसको हाइट करना है इसके लिए इसके लिए फाइफ प्रेस करूँगा सिलेक्ट वॉल्यूम 5 तो यह वॉल्यूम 5 सिलेक्ट हो जाएगी अब आप देख सकते हैं यहापे सारे के सारे पार्टिसन अवेलिबल है कुलए 6 अब मैं इस अभी में ने फाइफ जो वॉल्यूम 5 यह जो यह है इसको मैंने अभी अभी यहां पर select किया है select command की थुरू select wall command की थुरू अब इसको अटाऊंगा इसके लिए remove r e m o v e remove अगली जो command की रिमूव होगी रिमूव के थुरू आप रिमूव टाइप करके और आप एंटरप्रेस कर लें एंटरप्रेस करते हैं वह artist का partition आप देख सकते हैं वहाँ से हट गाइब हो गया हट गया वह हाइड हो गया जब भी आपको उस partition की जरूरत हो तब आप सारी process same to same ही है बस जो आपने command remove लगाई है उस remove command की जगह है आप लगा होगे assign a wsi gn assign command लगाते ही वह partition आपके सामने वापस यो हो जाएगा यह एक simple trick है जिसके तुरू आप हमने system के जो artist के partition से उसको आप hide कर सकते हैं आप इस system को restart करोगे तो भी hide partition यो नहीं होगा चाहिज इतनी बार आप restart कर लो एक है यह जब ही वापस होगा जब आप वापस किसी तरीके स जो मैंने process बताई है disk part run के अंदर disk part टाइप करके उसके बाद volume में जाके आप अपनी list का volume है जो है वो select करेंगे उसके बाद select volume के बाद यह message आएगा volume selected का उसके बाद आप यह जो मैंने असा रिमू कमांड है इसके तुरू hide की हुई होती है तो आप remove की जगर स्रीफ assign command कर देता हूं आप try करें इसको एक बार जरूर देखें कि कैसे इसका यूज किया जा सकता है और इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा share करें subscribe करें channel को और view करें thanks for watching this video welcome